आज मैंने kaju curry का मसाला पानी में उबाल कर बनाया है। जी हाँ, इसे मैंने तेल में फ्राई नहीं किया, सीधे पानी में इसको उबाला है। पानी में पकाकर हमने इसका पेस्ट बनाया है। इससे इस सब्जी का टेस्ट रेस्टोरेंट से भी कई गुना ज़्यादा बढ़िया आ गया था। इस ट्रिक से अगर आप kaju curry बनाएंगे ना तो यकीन मानिए उंगलियां चाटने पर मजबूर हो जाएंगे। इस तरीके से आप kaju curry घर पर बनाइएगा, होटल या रेस्टोरेंट में जाकर खाना भूल ही जाएंगे। घर वाले तो इतने खुश हो जाएंगे, यकीन मानिए अगर मेहमानों को परोसेंगे वो तो आपकी तारीफ़ किए बगैर नहीं रहेंगे। बिल्कुल सिंपल तरीके से लेकिन थोड़ा सा अलग तरीके से आज हमने kaju curry घर पे बनाया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ स्वाति और आप सभी का स्वागत है Swatis Family Kitchen में। एक कटोरा भरकर काजू मैंने भिगो के रख दिए थे। तो कढ़ाई में मैंने आधा ग्लास के करीब पानी गर्म कर दिया है, जिसमें डाल देंगे दो प्याज। छोटे प्याज है इसलिए मैंने तीन से चार लिए हैं, बहुत ही छोटे हैं आप देख सकते हैं, लेकिन बड़े प्याज है तो दो ही ले लीजिएगा। तीन छोटे टमाटर डाल दिए हैं, मेरे पास छोटे टमाटर थे इसलिए मैंने तीन डाले, अगर बड़े या मीडियम साइज़ के टमाटर है तो दो ही डाल दीजिएगा। शिमला मिर्च डाल देनी है, सात से आठ लहसुन की कलियां और दस से बारह काजू जो हमने भिगो के रखे हैं। इन सबको पानी में अच्छे से पकाएंगे। पाँच मिनट हमने इन सबको अच्छे से पका लिया है। प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो पानी को बचाते हुए हम इसको निकालेंगे और मिक्सी के जार में इसका पेस्ट बनाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पे पेस्ट बनकर तैयार है। तो चलिए कढ़ाई में डाल देना है बटर। जी हाँ, kaju curry बना रहे हैं तो बटर का यूज़ तो होना ही है। अगर आप घी में बनाना चाहते हैं तो घी में भी बना सकते हैं, या फिर तेल में बनाना चाहते हैं तो तेल में भी आप इसे बना सकते हैं। लेकिन घी में या बटर में ऐसे काजू को पहले रोस्ट करेंगे तो उनका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो भीगे हुए काजू को हम बटर के साथ अच्छे से रोस्ट करेंगे। देख सकते हैं बढ़िया से रोस्ट हो चुके हैं। तो चलिए बटर को बचाते हुए हम काजू को निकाल लेंगे, क्योंकि इसी में आगे की सब्जी बनाएंगे हम। और इन काजू को अब साइड में रख देते हैं। काजू को अच्छे से भूनना है, देख सकते हैं आप। अब इसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे। पहले से थोड़ा बटर था तो थोड़ा तेल, आधा बटर आधा तेल का यूज़ किया है, या फिर आप घी का भी यूज़ कर सकते हैं जैसे मैंने पहले कहा। कुछ खड़े मसाले जैसे कि लवंग, काली मिर्च, इलायची और दो तेज पत्ते डाल देने हैं। जीरा डाल दिया था, अच्छे से थोड़ी देर के लिए भुना और उसके बाद ये पेस्ट डाल दिया है जो हमने बना के रखा था।
अब इसे हमें लगातार चलाते हुए भूनना है क्योंकि इसमें काजू का यूज़ हुआ है। जिसी ग्रेवी में या पेस्ट में काजू का यूज़ होता है तो वो जल्दी से नीचे से लगने लगती है, इसलिए इसको लगातार चलाते हुए भूनिएगा। इसकी भुनाई हमें अच्छे से करनी है पेशन के साथ, क्योंकि हमने इसको पानी के साथ उबाला था। तो इसको अच्छे से इस तेल या घी में हम भूनेंगे तो इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। देख सकते हैं अच्छे से हमने इसको और पाँच मिनट के लिए भून दिया है। तो चलिए कुछ सूखे मसाले डालते हैं, जैसे कि हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर। यहाँ पे मैं कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ कर रही हूँ, जिससे सब्जी का कलर बढ़िया आएगा। नमक डाल देंगे टेस्ट के अनुसार। मिलाते हैं एक बार, अच्छे से मिलाइएगा, नीचे से इसको चलाते हुए मिलाना है। जैसे मैंने पहले कहा इसमें काजू का यूज़ हुआ है तो ये जल्दी से लगने लगता है। और इसमें हमने ज़्यादा तेल का भी यूज़ नहीं किया है, आप देख सकते हैं ज़्यादा तेल नहीं है। जैसे जैसे ग्रेवी पकेगी वैसे वैसे इसमें जो हमने तेल घी का यूज़ किया है ना, तो अपने आप ही रिलीज़ होने लगेगा। तो थोड़ा सा मैंने इसके ऊपर गर्म पानी डाल देना है, जिससे क्या होगा हमारी ग्रेवी नीचे से जलेगी भी नहीं और इसको पकने में थोड़ा वक्त भी मिलेगा। तो थोड़ा सा पानी डाल देना है, शर्त इतनी कि गर्म पानी ही डाल दीजिएगा। फिर से थोड़ा देर इसको पकाना है। तो ढक दिया था मैंने, गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर दिया था। देख सकते हैं तेल भी अच्छे से रिलीज़ हो रहा है। मिलाते हैं एक बार फिर से। Kaju curry बनाते वक्त ये जो ग्रेवी है, ये जो मसाला है, इसकी भुनाई अच्छे से होनी चाहिए, तब भी उसका फ्लेवर बढ़िया आएगा। इसमें हमने डाल दिया है एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर और थोड़ा सा ऊपर से पानी डाल देना है और इसको पकाएंगे। इसमें दो चम्मच दही डाल दे रहे हैं, वो भी फेंटा हुआ दही। दही फ्रेश ही होना चाहिए। अगर आप इसमें दही नहीं डालना चाहते तो इस स्टेज पर क्रीम डाल दीजिएगा या फिर दूध की मलाई। लेकिन जो रेस्टोरेंट में kaju curry मिलती है उसमें दही का ही फ्लेवर होता है। बिल्कुल थोड़ा सा छोटे दो चम्मच हमने इसमें दही डाला था, उससे ज़्यादा नहीं, लेकिन दही फेंट कर ही डाल दीजिएगा। और दही डालने के बाद इसको थोड़ी देर पकाइएगा, उसके बाद डाल देना है भुने हुए काजू। तो काजू हमने डाल दिए हैं, मिलाते हैं। कसूरी मेथी डाल देंगे एक चम्मच, कसूरी मेथी ज़रूर से डाल दीजिएगा। गरम मसाला डाल दिया है एक चम्मच। गरम मसाले की जगह आप किचन किंग मसाला भी डाल सकते हैं। इसको बहुत ही एक शाही फ्लेवर देने के लिए, एक शाही टच देने के लिए हमने इसमें बटर डाल दिया है। मिलाते हैं अच्छे से।
तो चलिए, यहाँ पे सब्जी तो हमारी बनकर तैयार है, लेकिन इसको थोड़ा सा और भी ज़्यादा रिच बनाने के लिए हम इसके ऊपर तड़का डालेंगे, क्योंकि भाई kaju curry बना रहे हैं, शाही सब्जी है तो वो शाही बननी ही चाहिए। तो तड़के में भी हमने बटर का यूज़ किया है। अगर आप बटर का यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो घी या तेल का यूज़ कर सकते हैं। बटर जैसे ही गर्म हो जाए तो हमने इसमें डाल देना है जीरा और हरी मिर्च, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर जिससे कलर अच्छा आएगा। और ये तड़का जाएगा हमारी शाही सब्जी के ऊपर। वाव, सब्जी की ग्रेवी आप देख सकते हैं, परफेक्ट। इस तड़के से तो इसके सब्जी के ऊपर चार चांद ही लग गए हैं। तो यहाँ पे बनकर तैयार हो गई हमारी थोड़ी सी अलग तरीके से kaju curry, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है। मेरे इस तरीके से आप kaju curry एक बार घर पर ज़रूर बनाइएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। बनाने के बाद आपके अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक नमस्कार।